दोस्तों नमस्कार, E and I Guru channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं battery के बारे में। यदि आपकी battery पूरी तरीके से discharge हो जाती है, यानी फुल discharge हो जाती है और इन्वर्टर के ऊपर कोई भी इंडिकेशन शो नहीं करता है, तो उस केस के अंदर आपको battery वापस से चार्ज करनी होती है। अब battery को आप वापस कैसे चार्ज करेंगे और battery को चार्ज करने के बाद इन्वर्टर से किस तरीके से जोड़ना है, ये सारी चीज़ हम इस वीडियो के द्वारा जानेंगे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए।
जैसा कि दोस्तों battery का यूज हर जगह किया जाता है, कोई battery का यूज घरों में करता है तो कोई अपने कार के अंदर battery का यूज करता है। और जब हम battery को काफ़ी समय तक यूज में नहीं लेते हैं तो उस कंडीशन के अंदर battery पूरी तरीके से discharge हो जाती है। जब battery पूरी तरीके से discharge हो जाती है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारी battery के अंदर प्रॉब्लम है या इन्वर्टर में प्रॉब्लम है या फिर सर्किट के अंदर प्रॉब्लम है। यदि हमारी battery पूरी तरीके से discharge हो गई है तो सबसे पहले हमें मल्टीमीटर से battery का वोल्टेज चेक कर लेना चाहिए। अब मान लीजिए कि हमारी battery 12 वोल्ट की है, तो 12 वोल्ट से यदि battery के अंदर कुछ वोल्टेज ज़्यादा दिखाएगा या 12.1, 12.2, 12.3, तो हम समझ जाएंगे कि हमारी battery चार्ज है। और यदि battery का वोल्टेज 12 या फिर 12 से कम हो जाता है तो हमें समझ लेना चाहिए कि battery को चार्जिंग की ज़रूरत है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वर्टर और battery रखे हुए हैं। इस इन्वर्टर और battery को मैंने तीन महीने से यूज नहीं किया है। और यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं battery का वोल्टेज दिखा देता हूँ। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं battery का जो वोल्टेज है वह जीरो दिखा रहा है, मतलब तीन महीने से मैंने इसको एक बार भी चालू नहीं किया है। तो इस जो battery का वोल्टेज है वह जीरो हो गया है, मतलब battery पूरी तरीके से discharge हो चुकी है। अब जैसा कि battery पूरी तरीके से discharge हो गई है तो इसे यदि मैं इन्वर्टर से वापस से चार्ज करूँगा तो भी चार्ज नहीं होगी, क्योंकि इन्वर्टर को चलाने के लिए बारह वोल्ट की ज़रूरत होती है। और यदि battery के द्वारा बारह वोल्ट इन्वर्टर को नहीं दिए जाएंगे तो हमारा इन्वर्टर भी काम नहीं करेगा। तो उस कंडीशन में इन्वर्टर जो है वह हमारी battery को चार्ज नहीं कर पाएगा। तो हमें इस battery को वापस से चार्ज करना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक लैपटॉप का चार्जर लिया है और लैपटॉप के चार्जर से इस battery को मैं अब चार्ज करने वाला हूँ। जैसा कि इस लैपटॉप के चार्जर पर आप देख सकते हैं यह हमें 12 वोल्ट डीसी देगा और आउटपुट में तीन एम्पियर करंट भी देगा। और आपको पता ही होगा कि हमारी जो battery होती है और यदि पूरी तरीके से discharge battery है तो वह मिनिमम 12 एम्पियर से लेकर 15 एम्पियर तक करंट कंज्यूम करेगी। और यहाँ पर जो लैपटॉप का एडेप्टर है यह तीन एम्पियर तक करंट दे सकता है। अब यदि हम इस लैपटॉप के एडेप्टर से हमारी battery को चार्ज करेंगे तो कम से कम हमें एक या दो दिन तक battery को चार्ज में रखना होगा, तभी हमारी battery पूरी तरीके से चार्ज हो सकती है। और यदि हम ऐसा नहीं करके तुरंत battery को एक्टिव करना चाहते हैं तो हमारे पास एक और तरीका है, हम तुरंत भी battery को एक्टिव कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने एडेप्टर लिया है इसके आगे वाली पिन मैंने काट दी है और इस पिन की जगह मैंने यहाँ पर दो वायर कनेक्ट कर दिए हैं। ये वाला जो वायर है यह हमें माइनस डीसी वोल्टेज देगा और यह वाला वायर हमें पॉजिटिव डीसी वोल्टेज देगा। जैसा कि आपने battery पर देखा होगा battery पर पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल होते हैं, तो हमें पॉजिटिव टर्मिनल के साथ पॉजिटिव वाली जो लीड है, यहाँ पर जो मैं प्लस डीसी वाली जो लीड बता रहा हूँ, ये वाली लीड आपको कनेक्ट करनी होगी और नेगेटिव वाले टर्मिनल के साथ आपको ये वाली लीड कनेक्ट करनी होगी। यानी पॉजिटिव के साथ आपको पॉजिटिव डीसी वोल्टेज कनेक्ट करना होगा और नेगेटिव टर्मिनल पर नेगेटिव डीसी वोल्ट कनेक्ट करना होगा।
और यदि हम इस नेगेटिव पॉजिटिव को चेंज कर देंगे तो हमारी battery ख़राब हो जाएगी। इसलिए हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल के साथ पॉजिटिव लीड ही कनेक्ट करनी चाहिए और नेगेटिव टर्मिनल के साथ नेगेटिव लीड ही कनेक्ट करनी चाहिए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इन्वर्टर के कनेक्शन भी battery पर कर दिए हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीमीटर में हमारे battery पर बिल्कुल जीरो वोल्टेज दिखा रहा है और हमारे जो इन्वर्टर है उसके अंदर कोई भी इंडिकेशन नहीं चल रहा है। मतलब हमारा जो इन्वर्टर है वह अभी बिल्कुल भी फंक्शनिंग नहीं कर रहा है, मतलब बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है और डीसी वोल्टेज नहीं दे रहा है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं battery के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल हैं। यहाँ पॉजिटिव वाले टर्मिनल पर हमें हमारे एडेप्टर के कनेक्शन भी कनेक्ट करने होंगे और नेगेटिव वाले टर्मिनल पर एडेप्टर के नेगेटिव टर्मिनल को कनेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी होगी, यहाँ पर जो इन्वर्टर के कनेक्शन है और हमने जो एडेप्टर लिया है उसके कनेक्शन है वो दोनों पैरेलल में है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो दो लीडें हैं यह इन्वर्टर की लीड है और ये जो दो पतले वाले वायर हैं यह हमारे एडेप्टर के वायर हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने वायर को कनेक्ट कर लिया है और अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है। यदि आप वायर को लूज छोड़ेंगे तो ज़्यादा करंट के कारण इन वायर में स्पार्किंग हो सकती है, जिससे हमारी लीड चल सकती है या फिर शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। अब हमें सबसे पहले एडेप्टर वाले कनेक्शन को चालू करना होगा। यहाँ पर यह एडेप्टर की पिन है, इसको मैंने 220 वोल्ट से कनेक्ट कर लिया है और हम अब हम स्विच को ऑन कर लेंगे। यहाँ पर मैंने स्विच को ऑन कर लिया है। अभी हमने इन्वर्टर वाले स्विच को ऑन नहीं किया है और मैं आपको अब इन्वर्टर पे जो लाइट है उसको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर battery charging वाली लाइट ब्लिंक कर रही है, यानी हमारी battery चार्ज हो रही है और हमारा इन्वर्टर भी फंक्शनिंग कर रहा है। मतलब हमारा इन्वर्टर काम करने लगा है। अभी हमने इन्वर्टर को पावर सप्लाई से कनेक्ट नहीं किया है, हमने केवल हमारी battery पर पावर सप्लाई दी है, जिससे हमारा इन्वर्टर फंक्शनिंग करने लगा है। यानी battery के 12 वोल्ट से हमारा इन्वर्टर काम करता है। अब हम इन्वर्टर को भी पावर सप्लाई से कनेक्ट कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पावर सप्लाई से इन्वर्टर को कनेक्ट कर लिया है और इन्वर्टर के अंदर यहाँ पर एसी ऑन वाला इंडिकेशन भी जलने लगा है, यानी 230 वोल्ट एसी सप्लाई अब इस इन्वर्टर के अंदर आने लगी है और हमारा इन्वर्टर 12 वोल्ट डीसी सप्लाई भी दे रहा है। जब तक हमारा इन्वर्टर पूरी तरीके से फंक्शनिंग नहीं करने लग जाता, जब तक हमें हमारे लैपटॉप वाले चार्जर को battery के साथ कनेक्ट करके रखना होगा। लगभग एक घंटे तक हमें लैपटॉप वाले चार्जर को battery के साथ कनेक्ट करके रखना होगा। अब हम हमारे इन्वर्टर पर वोल्टेज भी देख लेते हैं कि हमारा जो इन्वर्टर है वह 230 वोल्ट सप्लाई दे रहा है कि नहीं। यह इन्वर्टर का आउटपुट वाला सिरा है, यहाँ पर हम वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर 230 वोल्ट पावर सप्लाई मिल रही है। अब हम battery को एक घंटे तक चार्ज करेंगे। अब लगभग एक घंटा हो गया है और हमारी battery अभी भी चार्ज हो रही है। अब यहाँ पर जो लैपटॉप वाला चार्जर battery के साथ कनेक्ट है उसको हम निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं लैपटॉप वाले दोनों वायर हमने इस battery के कनेक्टर से हटा लिए हैं। अब मैं आपको वापस हमारे इन्वर्टर के इंडिकेशन लैंप पर जाकर दिखा देता हूँ कि वहाँ पर क्या शो हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे इन्वर्टर के अंदर ऑन वाला इंडिकेशन लैंप जल रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पर battery charging वाला इंडिकेशन लैंप और एसी ऑन वाला इंडिकेशन लैंप भी जल रहा है। मतलब हमारा जो इन्वर्टर है वह फंक्शनिंग कर रहा है और अच्छी तरीके से काम कर रहा है। अब यहाँ पर जो battery charging करने के लिए पिन लगी हुई है, मतलब ये जो इन्वर्टर के अंदर पिन लगी होती है इनकमिंग वाली, उसको भी निकाल लेंगे और अब देखते हैं कि जो हमारी battery है उससे आउटपुट निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने पिन निकाल ली है और यहाँ पर 230 वोल्ट आउटपुट अभी भी दिख रहा है, मतलब हमारी जो battery है वो चार्ज हो गई है।
और अब हम battery के terminal पर भी वोल्टेज को देख लेते हैं कि कितना वोल्टेज दिखा रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 12.2 वोल्ट और 12.1 वोल्ट दिखा रहा है, मतलब 12 से ज़्यादा वोल्ट दिखा रहा है, मतलब हमारी battery चार्ज हो रही है, चार्ज हो गई है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि डेड battery को किस तरीके से चार्ज किया जा सकता है, घर के इक्विपमेंट से ही किस तरीके से चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर लें। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.